Guys welcome to Alpha Institute. Guys 10 जनवरी से लेकर 17 जनवरी, ये सात दिन, इन सात दिनों में हमारे द्वारा आपका कम से कम 15 से 16 नंबर की तैयारी कराने वाला हूं। तो इन सात दिनों में आपको क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, सबसे बड़ी बात नेक्स्ट टेस्ट जो कि 16 और 17 जनवरी को होगा, किसका होने वाला, क्या होगा सिलेबस टेस्ट का, ये सभी चीज़ों के बारे में आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो में बात करूंगा। साथ में गाइस इन सात दिनों में आपको कैसे पढ़ना है, कितने घंटे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, इन सभी चीज़ों के बारे में बताऊंगा। और मैं आपको कौन सा क्लास दूंगा इसके बारे में भी आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो में बताऊंगा। गाइस ये 10 जनवरी से लेकर 17 जनवरी, ये तो सात दिन है। इस सात दिनों में हम आपको 10 से लेकर 15 से 20 नंबर तक की तैयारी हम कराने वाला हूं। गाइस अगर अभी तक आप कुछ भी नहीं पढ़े हो तो आप अभी से भी जुड़कर पढ़ सकते हो। मैं हर एक चीज़ों को पढ़ाते हुए चलूँगा। अब मैं सोच रहा हूँ, अभी तक मैं आपको लॉन्ग आंसर तो पढ़ा दिया हूँ पूरे सिलेबस का, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि आप पूरे एक एक चैप्टर का अति लघुत्तरीय प्रश्न एक एक सप्ताह में एक चैप्टर या दो चैप्टर का इस तरह से कंप्लीट करते चले। तो इस सप्ताह में आपको कौन सा चैप्टर मैं कंप्लीट कराने वाला हूं और जो जो चैप्टर आपको कंप्लीट कराऊंगा उसी चैप्टर का शनिवार को टेस्ट होगा केमिस्ट्री का या फिजिक्स का, या रविवार को फिजिक्स या केमिस्ट्री का टेस्ट होगा। यानी एक टेस्ट आपका शनिवार का होगा, एक टेस्ट रविवार का होगा। शनिवार वाले टेस्ट का रिजल्ट मैं रविवार को नहीं तो सोमवार को दूंगा और संडे वाले टेस्ट का रिजल्ट सोमवार या फिर मंगलवार को दूंगा। जैसे स्टूडेंट जितने टेस्ट दिए रहेंगे उसी अनुसार से काफ़ी जब भी चेक हो जाएगी तो मैं दे दूंगा। तो इस सप्ताह में आपको क्या मैं पढ़ाऊंगा और किसका टेस्ट लेने वाला हूं, सबसे बड़ी बात आती है। तो इस सप्ताह में हम आपको केमिस्ट्री में सबसे अच्छा चैप्टर जिससे आप सभी को डर लगता है वह है पी ब्लॉक। और पी ब्लॉक से पी ब्लॉक से से आपके बोर्ड एग्जाम में पूरे सात अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी एक सप्ताह सात दिन सात नंबर। अगर आप एक सप्ताह भर में पी ब्लॉक तैयार कर लेते, क्योंकि पी ब्लॉक में बहुत सारे रिएक्शन है और रिएक्शन से सबसे ज़्यादा डर लगता है। पी ब्लॉक हुआ उधर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ये दोनों रिएक्शन बहुत ज़्यादा होते हैं इन दोनों चैप्टर में। तो इस सप्ताह में हम आपको पूरा का पूरा पी ब्लॉक पढ़ाऊंगा और जो पढ़ाऊंगा उसी का टेस्ट लेना हो। वैसे मैं पी ब्लॉक एक बार पढ़ा चुका हूं, दोबारा हम आप लोगों को पी ब्लॉक पढ़ा रहे हैं। कुछ लोग कहेंगे सर चैप्टर नंबर एक से शुरू करो। नहीं, मैं चैप्टर नंबर एक से शुरू कर सकता हूं, लेकिन मुझे मालूम कि आप लोग चैप्टर नंबर एक काफ़ी बार पढ़ चुके हो, इसलिए मैं सोच रहा हूं पी ब्लॉक से शुरू करने के लिए। इसलिए इस सप्ताह में केमिस्ट्री में आपको पी ब्लॉक से पढ़ाया जाएगा और पूरा पी ब्लॉक से लेक्चर दिया जाएगा। जो लॉन्ग क्वेश्चन हम आपको पहले पढ़ा दिए हैं उसका भी कोशिश करेंगे रिवीजन करा दें आपको। और जो सात टाइप के क्वेश्चन है, अति लघुत्तरी, बहुविकल्पी और लघु उत्तरी, इन सभी क्वेश्चन को हम फिर से आपको बताएंगे, एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और फिर सप्ताह के लास्ट दिन यानी शनिवार को आपका केमिस्ट्री का टेस्ट होगा। शनिवार को केमिस्ट्री का टेस्ट होगा। अगर आप एक सप्ताह मन लगा कर पढ़े रहेंगे तो इस टेस्ट में आप पूरा का पूरा अंक लाएंगे। टेस्ट वैसे होगा, टेस्ट में पूरे छः आपके बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, तीन अति लघु उत्तरीय प्रश्न और दो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। ये पूरा टेस्ट का आपका पैटर्न होने वाला है और बेहतरीन टेस्ट होगा। अगर आपको बोर्ड एग्जाम में कुछ अच्छा करना है, अच्छा परसेंटेज लाना है, तो आपको टेस्ट डेली करते रहना है, क्योंकि अगर आप टेस्ट दोगे तो आपको ये पता चलेगा कि आप गलती क्या कर रहे हो। अन्यथा अगर आपको गलती पता चलेगा तो गलती को आप दूर करोगे, दूर करने के बाद फिर आप फाइनल बोर्ड एग्जाम में बैठोगे। अगर आप टेस्ट फाइनल बोर्ड एग्जाम से पहले ही टेस्ट के जरिए अपने गलती को दूर कर लिए रहोगे तो आपका बोर्ड एग्जाम में अपने से ही तीन से चार परसेंटेज का इजाफा हो जाएगा। क्योंकि मुझे मालूम है बहुत सारे स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा करते हैं। क्या करते हैं वो लोग? वो लोग पढ़े हुए भी क्वेश्चन को सही से नहीं लिख पाते हैं। मैं पिछले टेस्ट लिया था, मैं दिखाया था, बहुत सारे स्टूडेंट से मैं बातें भी किया था कि वो लोग क्या गलती कर रहे हैं। अभी मैं टेस्ट लिया था तीन जनवरी को, उसका मैं क्या क्या आप लोग गलती कर रहे हो मैं खुद ही कॉल करके या फिर मैं टेक्स्ट मैसेज करके या फिर वॉइस मैसेज करके आप लोगों को बताया हूँ। इसलिए टेस्ट देना बहुत जरूरी है। ये तो हुआ आपका केमिस्ट्री के बाद, यानी कि आपको इस सप्ताह में पूरा पी ब्लॉक मैं कंप्लीट कराऊंगा और फिर उसका टेस्ट लूंगा। इसी तरह से अगले सप्ताह में डी और एफ ब्लॉक लूंगा, फिर उसका टेस्ट लूंगा। इसी तरह से मैं एक एक चैप्टर का टेस्ट लेते चलूंगा, क्योंकि मैं पूरा सिलेबस का टेस्ट लेता हूं तो कुछ स्टूडेंट कहते हैं सर याद नहीं हो पाता है। बहुत सारे स्टूडेंट ने कहा था सर चैप्टर वाइज टेस्ट लो, तो मैं अब ऐसे करने वाला हूँ, एक एक या दो दो चैप्टर का एक एक सप्ताह में टेस्ट लूंगा। वैसे आपके एग्जाम से पहले आपकी तैयारी अच्छी से हो जाएगी। और मैं आपसे कर रहा हूँ बहुविकल्पी प्रश्न भी मैं कराऊंगा, और बहुविकल्पी प्रश्न पूरे चैप्टर का जो थियरी होता है उसका रिवीजन हो जाता है और पूरे चैप्टर का कंसेप्ट आपको समझ में आ जाता है। और फिर बोर्ड एग्जाम में बहुविकल्पी प्रश्न, आप सभी के बोर्ड एग्जाम में बहुविकल्पी प्रश्नों का बहुत ही मायने होता है, इसलिए बहुविकल्पी प्रश्न आप अगर सही कर लिए तो समझना और क्वेश्चन भी अपने आप सही हो जाएंगे। इसलिए मैं बहुविकल्पी प्रश्न भी आपको साथ में कराते चलूंगा पी ब्लॉक का। आपको मैं एक या दो लेक्चर बहुविकल्पी का दूंगा, अति लघुत्तरी का दूंगा, दीर्घ उत्तरी का दूंगा, और फिर दीर्घ उत्तरी का तो मैं दे चुका हूं, फिर से मैं दीर्घ उत्तरी का रिवीजन करा दूंगा। गाइस इसलिए मैं ऐसा करा रहा हूं, अगर मैं चाहता तो चैप्टर वाइज एक एक बिना क्वेश्चन का पूरा चैप्टर पी ब्लॉक पढ़ा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं करूंगा। क्यों नहीं करूंगा ऐसा? देखिए ये अंतिम समय, इस समय आपको क्वेश्चन से पढ़ना चाहिए। क्वेश्चन से पढ़ने से बेनिफिट यह होगा कि आपको ये पता चलेगा कि क्वेश्चन कैसे बनता है और फिर उस क्वेश्चन का जवाब कैसे दिया जाता है। ये आपको जानना बहुत जरूरी है, इससे आपको बहुत ही हेल्प मिलेगा। अगर मैं पूरा चैप्टर पढ़ा देता तो आपको ये पता ही नहीं चलेगा क्वेश्चन कैसे बनता है। चैप्टर तो स्टार्टिंग में पढ़ा जाता है कि लास्ट में आके क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना, इसलिए मैं क्वेश्चन वाइज पढ़ा रहा हूं आपको। आप डेली जुड़कर हमसे पढ़ सकते हैं। अभी तक अगर आपकी एक भी नंबर की तैयारी नहीं हुई है, फिर भी अगर आप मेरे साथ पढ़ रहे हो तो आप तो समझ लेना बोर्ड एग्जाम में सत्तर से अस्सी परसेंट तो आ ही जाएगा। नेक्स्ट चीज़ आती है फिजिक्स में क्या पढ़ना है। फिजिक्स में हम लोग शुरू करेंगे इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ, इकाई नंबर फोर क्या है, इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ।
इलेक्ट्रॉनिक युक्तियां, ये आपका इकाई नंबर फोर है और यहाँ से आठ अंक का पूछा जाता है, यानी कि फिजिक्स का केमिस्ट्री का सात नंबर, फिजिक्स का आठ नंबर एक सप्ताह में तैयार हो जाएगा। कुल मिलाकर आपके जो 500 नंबर का पेपर होता है ट्वेल्थ में, 500 नंबर का जो पेपर होता है उसका 15 से 20 नंबर तक की तैयारी हो जाएगी अगर आप अच्छे से इस सप्ताह में पढ़ लिए। आपको डिसाइड करना है, डिसाइड आपको करना है कि इस सप्ताह में आपको पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। पूरे कंसंट्रेशन के साथ एक एक लेक्चर को, एक एक लेक्चर को सात दिन पढ़कर देखो, आपके अंदर परिवर्तन नजर आएगा, बिल्कुल परिवर्तन नजर आएगा। लेक्चर ज़्यादा लंबा नहीं होगा, आधे घंटे का अंदर लेक्चर, मतलब एक तीस मिनट के अंदर ही लेक्चर होगा। और एक सप्ताह लेकर देखो और फिर टेस्ट देकर देखो, आपको लगेगा यह चैप्टर तैयार हो गया है। और मैं ये गारंटी लेता हूं इस चैप्टर को मैं तैयार कराऊंगा। ठीक है गाइस, क्या करना है, इलेक्ट्रॉनिक युक्तियों को भी इसी तरह से मैं पढ़ाऊंगा, एक एक क्वेश्चन उसका कंप्लीट कराऊंगा, चाहे आपका अति लघु उत्तरीय हो, लघु उत्तरीय हो, दीर्घ उत्तरीय हो या फिर बहुविकल्पी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, पूरे क्वेश्चन को मैं कंप्लीट कराऊंगा। लेकिन जरूरत है आपको डेली आने का। अगर आप पहले से पढ़े हो या फिर नहीं पढ़े हो, आप हमसे ज्वाइन होकर पढ़ सकते हैं। तो कितने स्टूडेंट ज्वाइन होकर पढ़ने के लिए तैयार हैं इस पूरे सप्ताह? और आप लोग टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि मैं जो यहाँ पर पढ़ाऊंगा उसका डेली का daily PDF, class notes PDF जो मैं व्हाइट बोर्ड पर लिखता हूँ उसका पूरा पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर अपलोड करूंगा। तो टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाना, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, सभी लोग जुड़ जाना वहां पर जाकर, जो लोग अभी नहीं जुड़े हैं। और फिर जो आप लोगों को क्वेश्चन है, कोई भी डाउट हो आपको, कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, हमसे डायरेक्ट पूछना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम से पूछ सकते हैं। कब पूछ सकते हैं? रात में नौ बजे के बाद, नौ से साढ़े नौ या अधिकतम दस बजे तक आप कॉल करके टेलीग्राम पे हमसे बातें कर सकते हैं। उससे पहले नहीं कर पाऊंगा बात, क्योंकि टेलीग्राम मैं नहीं चलाता हूँ, मेरे टेक्निकल टीम है, है वो चलाते हैं, वही उसको देखते हैं, ठीक है, वही लोग देखते हैं, ठीक है। रात को मैं लेता हूँ उसको, रात में कोई स्टूडेंट को कोई क्वेश्चन, बहुत सारे स्टूडेंट क्वेश्चन पूछते हैं कि उनको कोई न्यूमेरिकल नहीं आता है, ये सभी क्वेश्चन मैं उनसे डायरेक्ट कॉल करके समझा देता हूँ, वीडियो कॉल भी करता हूँ बहुत से स्टूडेंट को जिनको कुछ समझ में नहीं आता है। तो, तो आप लोग भी जुड़कर कोई भी डाउट से पूछ सकते हैं। और मैं इस सप्ताह यही तैयारी कराने वाला हूँ, दस से लेकर सत्रह जनवरी, ये स्ट्रेटजी है, दस से सत्रह जनवरी, एक सप्ताह अच्छे से आप लोग पढ़कर देखो, अंतर आपको समझ में आएगा, परिवर्तन आपको समझ में आएगा। तो आपको डिसाइड करना है इस सप्ताह में परिवर्तन करना है या नहीं करना है। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि कितने लोग तैयार हैं इस पूरे सप्ताह में पढ़ने का। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।